पुरुषों की शर्ट के स्टैंडिंग कॉलर के लिए मार्क करके काटना। इसके पहले पार्ट में हमने पुरुषों की शर्ट के पीछे की पीस के लिए कपड़े पर मार्क करके काटा। उद्देश्य, इस पार्ट के अंत में आप पुरुषों की शर्ट के लिए स्टैंडिंग कॉलर मार्क करके काट पाएँगे। आइए देखते हैं कि किस तरह कपड़े पर स्टैंडिंग कॉलर का पैटर्न मार्क करते हैं। पहले पैटर्न को पलटेंगे, जिसे मार्क करने और काटने में आसानी होगी। बचा हुआ कपड़ा एक मोड़ में रखिए, जो गले के घेर के आधे से दो इंच ज़्यादा हो और जिसका मोड़ा हुआ किनारा आपके करीब हो। यहाँ यह दस इंच है। आपकी बाईं ओर शुरू का बिंदु शून्य मार्क कीजिए और मोड़ की ओर पौने दो इंच नापकर मार्क कीजिए। यह है बिंदु एक। बिंदु शून्य और एक से मोड़ पर समकोण रेखाएँ खींचिए। बिंदु शून्य से नौ इंच नापकर मार्क कीजिए। यह है बिंदु दो। बिंदु एक से नौ इंच नापकर मार्क कीजिए। यह है बिंदु तीन। बिंदु दो और बिंदु तीन सीधी रेखा में जोड़िए। रेखा शून्य दो का मध्य निकालिए और मार्क कीजिए। यह है बिंदु चार। रेखा एक तीन का मध्य निकालिए और मार्क कीजिए। यह है बिंदु पाँच। बिंदु तीन से आधा इंच ऊपर की तरफ़ नापकर मार्क कीजिए। यह है बिंदु छह। फिर बिंदु दो से आधा इंच ऊपर की तरफ़ नापकर मार्क कीजिए। यह बिंदु सात। बिंदु छह और बिंदु पाँच एक घुमाव में जोड़िए। बिंदु सात और बिंदु चार एक घुमाव में जोड़िए। फिर बिंदु छह को रेखा सात चार से एक घुमाव में जोड़िए। इस तरह हमने कपड़े पर स्टैंडिंग कॉलर का पैटर्न मार्क किया है। अब हम ड्राफ्ट किए गए रेखाओं की ओर से काट सकते हैं।
स्टैंडिंग कॉलर की एक और नकल निकालिए, जिससे हमारे पास स्टैंडिंग कॉलर के दो पीस होंगे। इस तरह हमने पुरुषों की शर्ट के लिए स्टैंडिंग कॉलर का पैटर्न काटा है। इस पार्ट में हमने कपड़े पर स्टैंडिंग कॉलर का पैटर्न मार्क करके काटा है। इसके अगले पार्ट में हम देखेंगे कि किस तरह कॉलर के लिए कपड़ों के टुकड़ों को मार्क करके काटा जाता है। इसके साथ हम इस पार्ट के अंत में पहुँच चुके हैं।